तो मैं satbir fageriya, कई दिनों से मेरे वीडियो आपको देखने को नहीं मिले हैं, उसके लिए सॉरी, क्योंकि घर में कुछ प्रोग्राम था इस वजह से वीडियो अपलोड नहीं कर पाए, लेकिन अब डेली डेली मेरे वीडियो आपको देखने को जरूर से मिलेंगे। आज हम बात करेंगे vivo V20 Pro 5G phone जो वीवो की तरफ से आज लॉन्च हो चुका है। आपने बहुत सी इसके अनबॉक्सिंग वीडियो देख ली होगी, लेकिन उन अनबॉक्सिंग वीडियो पे मत जाइए क्योंकि वो रियल नहीं होती है। कंपनी की तरफ से यूट्यूबर्स को फ़ोन दिया जाता है, जैसा कंपनी बोलती है यूट्यूबर्स को वैसा ही बोलना पड़ता है, तो वो कुछ सच्चाई उनमें नहीं होती है जो स्टार्ट में अनबॉक्सिंग वीडियो आती है। लेकिन मैं आपको बताऊंगा Vivo V20 Pro 5G phone price के हिसाब से कैसा फ़ोन है और इसकी सीधी टक्कर होती है oneplus nord के साथ। तो आपको oneplus nord लेना चाहिए या vivo V20 Pro लेना चाहिए, क्लियर से बताऊंगा। वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए, क्योंकि बिल्कुल होनेस्टी के साथ ही मेरे चैनल पे आपको ऐसे मोबाइल के बारे में रिव्यू देखने को मिलते हैं। तो शुरू करें। और Vivo V20 Pro 5G के आपने बहुत सी ऐड देख ली होंगी, जगह जगह आप शॉप पे जाओगे वहाँ पे इसके बड़े बड़े बैनर आपको देखने को मिलेंगे, यूट्यूब पे आप वीडियो देखते हो वहाँ भी इसकी ऐड देखने को मिलेगी। तो मैं आपको क्लियर से बताऊंगा कैसा फ़ोन है, उन ऐड वगैरह पे मत जाइए, मैं आपको होनेस्टी के साथ बताऊंगा इस फ़ोन के बारे में। तो इसके प्राइस के हिसाब से जो इसमें कमियां देखने को मिलती है वो मिलती है, पहला तो इसका डिस्प्ले, जो कि एमोलेड डिस्प्ले प्राइस के हिसाब से सुपर एमोलेड डिस्प्ले होना चाहिए था, लेकिन इतना बड़ा डिफरेंस नहीं होता है एमोलेड और सुपर एमोलेड में, लेकिन फिर भी सुपर एमोलेड इस प्राइस में जरूर से देना था। दूसरा जो इसमें कमी हम बात करें वो इसकी चार हज़ार एम एच की बैटरी, इस प्राइस के हिसाब से चार हज़ार एम एच की बैटरी बजाय थोड़ी सी बैटरी और ज़्यादा बड़ी मिलनी चाहिए, साढ़े चार हज़ार एम एच या फिर पाँच हज़ार एम एच की होती तो और ज़्यादा बेटर होता। और Vivo V20 में आपको पता है कि three point five M M headphone jack देखने को मिलता है, लेकिन Vivo V20 Pro में वो हटा दिया गया, three point five M M headphone jack नहीं दिया गया है। क्यों नहीं दिया ये मुझे पता नहीं। बाकी फ़ोन Vivo V20 और 20 Pro में कोई डिफरेंस नहीं है, जो परफॉर्मेंस वगैरह वो अलग है, लेकिन फ़ोन में ऐसा कुछ नहीं डाला गया कि जिसकी वजह से three point five M M headphone jack को हटाना पड़े, लेकिन फिर भी इसमें नहीं दिया है। और जो सबसे जो बड़ी जो कमी हम मान सकते हैं, जो हमें लग रहा है, वो है इसकी प्राइस। या तीस हज़ार रुपये की प्राइस इसकी बिल्कुल ज़्यादा है, इसकी प्राइस होनी चाहिए थी छब्बीस हज़ार या सत्ताईस हज़ार रुपये, तो प्राइस तीस हज़ार रुपये ज़्यादा रखी गई है। तो दोस्तों बात करते हैं कि oneplus nord इससे ज़्यादा बेटर है या फिर Vivo V20 Pro ज़्यादा बेटर है। तो यहाँ पे क्या कुछ डिफरेंस है इनमें, तो डिस्प्ले साइज के हिसाब से दोनों फ़ोन की डिस्प्ले बिल्कुल सेम है। 6.44 इंच का दोनों ही फ़ोन में एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। तो साइज के हिसाब से डिस्प्ले में कुछ भी कम या ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, छोटा बड़ा कोई भी डिस्प्ले नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो आप नॉच देख पा रहे हैं Vivo V20 Pro 5G में आपको नॉच काफ़ी बड़ी देखने को मिलती है, जो आज के जो फ़ोन आते हैं आज के टाइम के हिसाब से थोड़ा सा फ़ोन दिखने में इतना बेटर नहीं लगता है डिस्प्ले, जबकि oneplus nord में जो साइड में जो नॉच वगैरह दी हुई है तो वो थोड़ा ज़्यादा बेटर लगता है। और दूसरा डिस्प्ले में जो कमी है Vivo V20 Pro में वो है कि इसमें सिर्फ सिर्फ 60 हर्ट्स का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, जबकि oneplus nord में 90 हर्ट्स का रिफ्रेश रेट आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे डिस्प्ले मामले में oneplus nord ज़्यादा बेटर है, क्योंकि एक तो दिखने में डिस्प्ले oneplus nord का ज़्यादा बेटर लगता है और दूसरा 90 हर्ट्स का रिफ्रेश रेट भी आपको मिल जाता है डिस्प्ले में। अभी बात करते हैं डिजाइन बिल्ड क्वालिटी में, तो oneplus nord भी दिखने में काफ़ी अच्छा लगता है और Vivo V20 Pro भी दिखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो डिज़ाइन बिल्ड क्वालिटी मामले में इतना कोई डिफरेंस नहीं है, अपनी अपनी पसंद की बात है, कौन सा डिज़ाइन वगैरह कौन सा किसको बेटर लगता है। बाकी डिज़ाइन बिल्ड क्वालिटी मेरे हिसाब से दोनों ही फ़ोन सही है, दिखने में दोनों ही फ़ोन काफ़ी प्रीमियम लगते हैं। और बैटरी मामले में दोनों फ़ोन में सिर्फ 19-20 का ही डिफरेंस है, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है, आप बिल्कुल सेम मान सकते हो, क्योंकि चार हज़ार एक सौ पंद्रह एम एच की बैटरी मिलती है oneplus nord में और वीवो मिलती है चार हज़ार एम एच की बैटरी। वीवो में 33 वाट का फास्ट चार्जर मिलता है बॉक्स में, वन प्लस में मिलता है आपको 30 वाट का फास्ट चार्जर। तो एक में थोड़ा चार्जर थोड़ा ज़्यादा फास्ट वाला मिलता है, थोड़ा सा अंतर है, और एक में थोड़ी सी बड़ी बैटरी मिलती है। तो बैटरी चार्जर मेरे हिसाब से दोनों में कुछ इतना बड़ा डिफरेंस नहीं है, आप सेम मान सकते हैं बैटरी के मामले में दोनों ही फ़ोन को। और परफॉर्मेंस भी दोनों ही फ़ोन की सेम है, स्नैपड्रैगन 765G का प्रोसेसर दोनों ही फ़ोन में देखने को मिलता है। परफॉर्मेंस भी कुछ 19-20 का डिफरेंस आ जाता है, जो इनका यूआई होता है वो थोड़ा सा वन प्लस वाला थोड़ा सा बेटर लगता है, बाकी कुछ 19-20 का अंतर आप मान सकते हैं, बाकी कुछ अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो गेमिंग वगैरह आप करोगे तो दोनों ही फ़ोन में ज़बरदस्त गेमिंग आपको देखने को मिलेगी, कुछ भी आपको इतना डिफरेंस नज़र नहीं आएगा। और दोनों ही फ़ोन 5G है, तो आगे जब 5G आएगा तो आपके लिए अच्छा है कि फ़ोन 5G आपके पास होगा तो। और 3.5 mm हेडफोन जैक दोनों ही फ़ोन में देखने को नहीं मिलता है, बाकी फिंगरप्रिंट सेंसर, फेस अनलॉक का फीचर दोनों ही फ़ोन में है। और कैमरे की बात करें तो कैमरे में काफ़ी डिफरेंस आपको देखने को मिल जाता है। oneplus nord में जो मेन कैमरा है उसमें 48 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है, जबकि वीवो के फ़ोन में आपको 64 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। तो रियर कैमरा बेटर आपको देखने को मिलता है Vivo V20 Pro में, और फ्रंट कैमरा वीवो में आपको मिलता है 44 मेगापिक्सल का और दूसरा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड का, और oneplus nord में आपको मिलता है 32 मेगापिक्सल का और दूसरा 8 मेगापिक्सल का। लेकिन 32 मेगापिक्सल का और वीवो में मिलता है जो मेन कैमरा है वो 44 मेगापिक्सल का। तो फ्रंट कैमरा हो चाहे रियर कैमरा हो, चाहे आप फोटो लेते हो वीडियो लेते हो, Vivo V20 Pro में ही ज़्यादा आपको बेटर क्वालिटी देखने को मिलेगी, क्योंकि वीवो की जो वी सीरीज होती है वो स्पेशल कैमरे के लिए मानी जाती है। तो कैमरे अगर आपको फ़ोन में अच्छे चाहिए तो वीवो के फ़ोन के साथ आप ज़रूर से जा सकते हैं। लेकिन अगर आप नॉर्मल यूजर है कि आपको इतना बहुत ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं है कैमरे से, तो इतना आपको कुछ इतना डिफरेंस भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। जो oneplus nord का कैमरा है वो भी काफ़ी अच्छा कैमरा है, दोनों ही कैमरे। लेकिन अगर आप स्पेशली कैमरे के लिए फ़ोन ले रहे हैं, आप यूट्यूब पे कोई वीडियो बनाते हैं या और किसी कहीं पे भी आप वीडियो बनाना चाहते हैं, तो वीवो के फ़ोन के साथ आपको ज़रूर से जाना चाहिए, क्योंकि इसका फ्रंट और रियर दोनों ही कैमरा कुछ ना कुछ उनसे बेटर आपको देखने को मिलेगा, चाहे वीडियो आप लेते हो चाहे आप फोटो लेते हो।
और दोनों ही फ़ोन में आपको L P D D R four X की रैम देखने को मिल जाती है, U F S two point one का स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाता है, तो रैम स्टोरेज टाइप भी आपको सेम देखने को मिलता है। और Vivo V20 Pro में eight one twenty eight G B वाला जो वेरिएंट है उसकी प्राइस तीस हज़ार रुपये है और oneplus nord का जो eight one twenty eight G B वाला वेरिएंट है उसकी प्राइस अट्ठाईस हज़ार रुपये है। तो दो हज़ार रुपये प्राइस भी कम है oneplus nord की। तो यहाँ पे अब देखने वाली बात यह है मेन तो यहाँ पे वही बात आती है कि एक ब्रांड की भी वैल्यू होती है। तो मेरे हिसाब से वन प्लस का जो वन प्लस ब्रांड है वो थोड़ा सा ज़्यादा सही है, क्योंकि काफ़ी महंगे फ़ोन उनके देखने को मिलते हैं वन प्लस के। तो ब्रांड के हिसाब से वन प्लस थोड़ा सा ज़्यादा पॉपुलर लगता है। बाकी आपकी चॉइस, आपको अगर वीवो के फ़ोन अच्छे लगते हैं आप वीवो के साथ पे आप जा सकते हैं। तो यहाँ पे oneplus nord का प्राइस भी सेम वेरिएंट का कुछ कम है और वन प्लस का ब्रांड चाहते हैं, और अगर आपको डिस्प्ले जो थोड़ा सा बेटर चाहिए, क्योंकि एक तो डिस्प्ले में आपको जो नोच वगैरह है वो थोड़ा सा अच्छी लगती है oneplus nord में, और 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, तो आप ले सकते हैं oneplus nord को। और अगर आपको वीवो के फ़ोन अच्छे लगते हैं और आपको स्पेशल कैमरे के लिए आप कोई फ़ोन लेना चाहते हैं तो Vivo V20 Pro 5G वो भी ज़रूर से आप ले सकते हैं। बस इतना कुछ डिफरेंस आपको देखने को मिलता है दोनों फ़ोन में। डिस्प्ले आप मान सकते हैं oneplus nord की बेटर और जो कैमरे है वो Vivo V20 Pro के बेटर है। तो बस इतना ही डिफरेंस है, बाकी कुछ डिफरेंस नहीं है। बाकी आप बताइए कमेंट बॉक्स में आपको दोनों ही फ़ोन में से कौन सा फ़ोन ज़्यादा बेटर लगता है। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब नहीं किया जरूर से कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।